दोस्तों जब हमारी बोड़ी में आलस या एनरजी कमी मैशूस होने लगती है तो इसका मतलब यह होता है कि हमारे जो पोशक ततो हैं खाने से वो हमारे सरीर में नहीं जा पाते और जब एनफ मातरा में जरूरी मातरा में कोई पोशक्ततों हमारी बोड़ी में नहीं जा पाते तो हमारी बोड़ी उसी तरह से हमें negative fact देने शुरू करती है यानि हमारा स्रीर दूबला पतला होने लगता है, हमारे स्रीर में पोशक्ततों की कमी होने लगती है जिसकी वजयसे हमारे स्रीर में थकान, आलस, वैह उर्जा की कमी हो जाती है तो दोस्तों इन सबी कम्यों को दूर करने के लिए बनाये गया है देव फार्मा कमपनी दवारा पौरोस जीवन कैपसूल वोरस जियोन कैपसुल हमारे सरीर में बाइल जूस को बढ़ाता है जिसकी वज़े से हमारा सरीर जल्दी किसी भी चीज़ को डाइजेस्ट कर पाता है और जो एंजाइम है वो ज्यादा बन जाते हैं जिसकी वज़े से खाने को अच्छी तरह से पचा कर हम उसमें पोशक ततो अवारी बोड़ी ले पाती है और खुन के जरीर वो हमारे सरीर में जा पाती है जिसकी वज़े से हमारी मसल बनना सुरू हो जाती है और हमारा सरीर हश्ट पुष्ट दिखने लगता है लेकिन दोस्तों सबसे जरूरी बात यहाँ पर जानने वाली यह है कि हमें पता होना चाहिए कि हम जो खाना खा रहे हैं असली उर्जा का स्तरूत और हमारी मसल बनने का असली स्तरूत वही है तो खाने में अगर प्रोटीन की मातरा ज्यादा है तो हमारी बोड़ी जल्दी बनेगी अगर खाने में ग्ल्कोज की मातरा ज्यादा है कार्प्स हम ज्यादा खा रहे हैं तो हमें एनरजी ज्यादा मिलेगी लेकिन ऐसा क्या होता है पोरुष जीवन कैपसुल में जो खाते ही हमें एनरजी मैसूस होने लगती है या उसी से मसल बनने लगती है दोस्तों पोरुष जीवन कैपसूल में सोर्स नहीं है हमारे सरीर को हष्ट पुष्ट करने का लेकिन दोस्तों इसकी वज़य से हमारा सरीर में बाइल जूस ज़्यादा बनता है और खाना जल्दी पचता है और खाने से हमें असली जो पोसक तत्व है वो मिल पाते हैं जिसकी वज़य से हमारा सरीर ठीक हो जाता है तो पोरुष जीवन के बहुत से फायदे हैं क्योंकि ये टोटली आयरवेदिक है इसके अंदर बहुत से आयरवेदिक कंटेंट डाले गए है जो की मैं आपको यहां स्क्रीन पर शो कर रहा हूँ जिसकी वज़य से हमारा सरीर हष्ट पुष्ट रहता है और बिमारियों से लड़ने में हमें मदद मिलती है ये आयरवेदिक हर्ब जो की हमें कोई साइड इफेक्ट नहीं पोचाती अगर हमें इन्हें धंग से उप्योग करना आ जाए तो दोस्तो ऊर जिसके बहुत से हमें फाइदे हो सकते है बात करते हैं कि साइड इफेक्ट हमें क्या क्या हो सकते है तो दोस्तों अगर आप पहले से कोई भी आयरवेदी के अलुपेथिक दवाई ले रहे हैं तो एक बार अपने डोक्टर को बता दे ताकि वह सुनस्चित कर ले कि इनका कोई बोडी पर इंट्रेक्शन तो नहीं होगा आपको परेज रखने हैं आपको ज्यादा मसालेदार चीजे नहीं खानी आपको श्राब नहीं पीनी स्मोकिंग आपको नहीं करनी और प्रेगनेंसी और स्तन पान के दोरान आपको पूरुस जीवन कैपसुल का इस्तमाल बिल्कुल भी नहीं करना है धोस्तों आपको पूरुस जीवन कैपसुल लेते दोरान अच्छा स्वस्त खाना खाना है आपको कोई बीगल चीजे नहीं खानी है और हमेशा ये खाने के बाद ही कैपसुल आपको लेना है और इसको आप दिन में दो कैपसूल एक एक करके या एक एक करके दिन में तीन बार इसे ले सकते हैं लेकिन अपने डॉक्टर के प्रामर्स के दुवारा ही से ले, जैसे उन्होंने का है, उसी तरह ले और तीन महीने से ज़्यादा पोरुस जीओन कैपसुल को इस्तमाल ना करें ताकि ये हैबिट फॉर्मिंग ड्रग ना बन जाए इसकी आपको लत ना लगे तो उस केस में आप तीन महीने लेकर इसे रोक सकते हैं लेकिन छोड़ने चे पहले एक बार डॉक्टर से सला जरूर कर लें कि अब मैं पूरुस जीओन कैपसुल छोड़ रहा हूं लेकिन दोस्तों एक अफ़ते के बाद आपको की बोड़ी में खुद रिजल्ट देखने को मिलेगा आपका सरीर हश्ट पुष्ट होने लगेगा दोस्तों बात करते हैं इसके MRP की ये आपको एक बॉक्स जिसके अंदर आपको 6 स्ट्रिप मिलेंगी यानि इसके अंदर जो 6 स्ट्रिप के अंदर आपको 60 कैपसूल मिलेंगे जिनका MRP है 210 रुपए आप चाहें तो एक स्ट्रिप भी खरीज सकते हैं जिसके अंदर 10 कैपसूल है वो आपको 33 रुपए के आसपास मार्केट में एजली अव लेवल हो जाएंगे तो दोस्तों ये था पोरुष जीवन का कंप्लीट रिव्यू अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों साथ सेर करें कोई सवाल या सुजाओ तो कमेट सेक्शन में बताएं और चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को करना ना भूलें दन्वा दोस्तों चैनल